Hello friend, welcome back to my YouTube channel. आज मैं बताने वाला हूँ कि Indian coast guard नाविक जीडी, नाविक डीबी और नाविक यांत्रिक में कौन सा ओबीसी सर्टिफिकेट लगा है। बहुत सारे लड़कों को डाउट आ रहा है कि स्टेट का लगाए या सेंट्रल का लगाए। बहुत सारे तो ईबीसी को ओबीसी बना रहे हैं, तो ऐसा नहीं चलेगा, आपका डॉक्यूमेंट में आउट कर दिया जाएगा। तो आज बताने वाले हैं कि ओबीसी सेंट्रल का लगेगा या स्टेट का। इससे पहले मैं आप लोग को बता देना चाहता हूँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए आइए वीडियो को शुरू करते हैं और अब हम आपको दिखाने वाले हैं कि ओबीसी सेंट्रल का कैसा होता है और किस स्टेप से आपका बना होना चाहिए ताकि वो कोस्ट गार्ड में रिजेक्शन आपको ना मिले। तो चलिए आइए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख रहे होंगे कि बिल्कुल इसी टाइप का, इसी फॉर्मेट में आपका ओबीसी बना होना चाहिए, तब आपका एक्सेप्ट किया जाएगा। मैं कुछ चीज़ों को हाइड कर दिया हूँ ताकि गलत मिस यूज ना कोई करे। और देखिए, पहले मैं बता देना चाहता हूँ कि आपका पहले अंचल से बना होना चाहिए, फिर अनुमंडल से बना होना चाहिए, उसके बाद आपका डिस्ट्रिक्ट से बना होना चाहिए। देखिए यहाँ पर आप लोग साइन देखिए, पहले अंचल का साइन होना चाहिए, फिर अनुमंडल का होना चाहिए, फिर आपका जिलाधिकारी का होना चाहिए। और इधर देखिए क्यूआर कोड ज़रूरी है। अगर क्यूआर कोड आपका सर्टिफिकेट में नहीं है तो वो मान्य नहीं होगा, वो कोस्ट गार्ड रद्द कर देगी। तो सर्टिफिकेट में क्यूआर कोड होना बहुत ज़रूरी है। और इस प्रकार का आपका ओबीसी सेंट्रल लेवल का रहेगा। जिसको भी डाउट था वो क्लियर मैंने कर दिया। ऐसा वीडियो आपको पूरे यूट्यूब पर अभी तक फ़िलहाल अपलोड नहीं किया गया होगा कोस्ट गार्ड को लेकर। तो जितने भी कोस्ट गार्ड के स्टूडेंट हैं जो फॉर्म कल से फिलअप करने वाले हैं, वो अच्छा से अपने ओबीसी सर्टिफिकेट को इस फॉर्मेट में मिला लें। अगर इस फॉर्मेट में है तो कोई दिक्कत नहीं होने वाला है, आप फॉर्म भरिए आराम से। तब तक के लिए जय हिंद।